फेलो नमस्कार कैसे हैं आप सब स्वागत है आपका मेरी चैनल ममता फ्लेवर में तो आज हम बनाने वाले हैं आलू गोवी की बहुती टेस्टि सबजी आपने शादी वागिरा में आलू गोवी की सबजी खाई होगी बहुत अच्छी लगती है बिल्कुल वैसे ही टेस्ट वाली सबजी हम गर भी बना सकते हैं वो भी बहुत आसान तरीके से आलू गोबी तो खाने में वैसे बहुत ज़ादा टेस्टी लगती है लेकिन कभी-कभी घर पे भार वाला स्वाद नहीं आता है तो आप इसी तरीकी से बनाएं, सबसे पहले हम यहाँ पे तेल अच्छा गरम करेंगे और आलू और गोवी को मैंने अच्छे से दो करके कट कर लिया है उसके बाद हम इने डी फ्राइ करेंगे लो मीडियम फ्लेम में हमें डी फ्राइ करना है ताकि यह अच्छे से अंदर तक गल जाएं अगर आप हाई फ्लेम में करेंगे तो यह बाहर से जल जाएंगे और अंदर से बिल्कुल कच्छे रहेंगे तो इन्हें अच्छे से हमें deep fry करके soft करना है बिल्कुल और बीच बीच में आप थोड़ा चलाते रहें और flame को जादा ना low करें ना high low flame होगी तो बहुत जादा तेल पिलींगी सबजी आइ इसलिए low medium flame में हमें इने fry करना है तो एक बार आप इस तरीके से चमज से कट करके देख ले तो आलू बहुत आसानी से कट हो रहे है तो अब हम इने side में rope के निकाल लेंगे ताकि extra oil जो है वो बड़तन में ही रहे तो देखे इस तरीके से सारी सबजी को हम निकाल लेंगे एक plate में उसके बाद जो बचवा तेल है एक चमस तेल रखने दे आप और तेल निकाल ले side में रखने तो उसी कड़ाई में मैंने एक चमस तेल है और यहाँ पे तेल गरम अच्छा हो गया है यहाँ पे जीरा हींग और दो तेज़ पत्ते डाल ली है अब हम यहाँ पे दो बारी कट्वी प्यास जाल लेंगे और अच्छे से हमेशाँ चलाते अच्छे की ःम अप लो-मीडियम ही रखें उसमें प्यास बहुत अच्छा ब्राउन हो जाता है अगर आप लो रखेंगे तो बहुत देल लग stesso ब्राउन होने में और तेज आज पे तो प्याज जल ही जाएगी हलका सा जब ब्राउन हो जाए, कलर चेंज हो जाए हम यहाँ पे दो चम्मच लहसुन अद्रग का पेस्ट डाल लेंगे आपको पूरे दो चम्मच लहसुन अद्रग का पेस्ट डालना है यहाँ पे इसमें लहसुन जादा और अधरक थोड़ा कम होनी चाहिए पेस्ट में तो देखे बिल्कुल कलर ब्राउन हो गया है अब यहाँ पर आधा चमच कश्मिरी लाल मिर्च एक चौथाई चमच लाल मिर्च एक चौथाई चमच हल्दी और एक चमच यहाँ पर हम धनिया पाउडर डाल लेंगे और नमक आप स्वादानुसा डालें मैंने एक चमच नमक डाल लिया है और आधा चमच हम यहाँ पर डाल लेंगे गरम मसाला गैस की फ्लेम अभी लो ही है उसके बाद हम और डालेंगे तीन टमाटर की प्यूरी तीन टमाटर को मैंने मिक्सि में पीस लिया था तो जितना प्याज होता है वैसे उसका दूगना टमाटर होना च Random बड़े साइस के थे तो मैंने तीन टमाटर और डाल लिए तो अब हमें इस मसाले को बहुत अच्छे से पकाना है कम से कम 7-8 मिनट तक हमें मसाले को अच्छे से पकाना है ताकि इसका कलर बिल्कुल चेंज नहों जाए जब तक चाहे तो हलका सा हम पानी भी डाल लेंगे और मसाले को ढखके अच्छे से मैंने 8-10 मिनट पका लिया है उसके बाद हम यहाँ पे आलू गोबी डाल लेंगे फ्राई की हुई चाहे तो आप हलका सा हम पानी भी डाल सकते हैं 3-4 टेबल इस्पून और सारे मसाले को हम अच्छे से सब्जी में मिला लेंगे बहुती ईजी बहुत सिंपल है यह सब्जी बनाना और बनके बहुत अच्छे से त्यार हो जाती है और हम ढखके इसे कम से कम 4-5 मिनट के लिए पका लेंगे लो फ्लेम में चार से पांच मिनट बाद हम चेक करेंगे हमारी सबजी बहुत अच्छे से बनके तयार हो गई उसका कलर भी बहुत अच्छा रहा था तो आप इसी तरीके से घर पर बनाया अलोगोबी की सबजी यकीन मानिए बहुत जादा च्छे बनके तयार होगी बहुत टेस्टरी लगीगी तो ये रही मेरी आज की रेसिपी आपको कैसी लगी आप मुझे जरूर बताईएगा अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले मैं मिलूंगे आपको अगली ही एक ऐसी नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाए टेक केर आप